नमस्कार दोस्तों, मैं Subrata Roy, professor business expert 9 PM club स्वागत करता हूं आप सभी का आज की इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि Canva का इस्तेमाल हम कहां-कहां कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ओपन कर लेते हैं Canva, जैसे कि यहाँ पे मैं ओपन करके रखा हूँ Canva। और इस Canva में पहले तो क्या कर ले, लॉगिन कर ले। लॉगिन करने के बाद आपको ये पूरा इंटरफेस दिखता है। इस इंटरफेस में जैसे यहाँ पे Canva का लोगो है, इसके बाद होम है, इसके बाद ये टेम्पलेट्स आपको क्या क्या मिलेंगे, जैसे कि सोशल मीडिया का टेम्पलेट्स, पर्सनल टेम्पलेट्स, बिजनेस के लिए टेम्पलेट्स, मार्केटिंग के लिए टेम्पलेट, एजुकेशन, ट्रेंडिंग, ये सब टेम्पलेट्स। और क्या फीचर, इसके बाद फीचर में जैसे फोटोज़ आपको मिल जाएंगे, किस किस के लिए photo, free photo, background photo, nature, बहुत सारे कैरेक्टर का कॉम्बिनेशन का फोटो आपको मिल जाएगा। उसके बाद फिर आइकन्स के लिए बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। इसके बाद प्रिंट करना है किसी चीज़ को आपको, इसके लिए भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। इसके बाद ऐप्स रिलेटेड आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। उसके बाद एक्सप्लोर अगर करना चाहते हैं, टीम बनाने के वीडियो, ये सब भी आपको मिल जाता है, ग्राफ्स और चार्ट से भी, और आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं Canva का। तो ये सब हो गया। उसके बाद लर्निंग में देखें तो कोर्स भी है Canva का, कोर्सेज जैसे कि Canva 101, personal branding, social media mastery, तो ये सब का कोर्स भी आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद ये ट्यूटोरियल्स भी है Canva में कैसे कैसे काम कर सकते हैं, तो ये सब कुछ मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। और ब्लॉग के लिए भी क्या क्या है। और प्राइसिंग क्या देखें तो आप, ये तो फ्री वाला वर्जन है, जैसे कि ये फ्री वाला, जैसे आप प्रो वाला लेते हो तो ये वाला ऑप्शन नहीं मिलेगा आपको। उसके बाद फिर एंटरप्राइज, एजुकेशन और नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। तो ये रहा Canva का इंटरफेस, जहाँ पे आपको ये पूरा दिखता है। What will your design का, आप कौन सा डिज़ाइन क्रिएट करना चाहते हैं, प्रेजेंटेशन क्रिएट करना चाहते हैं, सोशल मीडिया के लिए कुछ क्रिएट करना चाहते हैं, वीडियो क्रिएट करना चाहते हैं, कोई डॉक्यूमेंट हो आपका, PDF हो, या फिर आपका कोई लेटर वगैरह हो, या फिर कुछ भी आप पोस्टर बना रहे हैं, या फिर A4 size document आप कोई भी क्रिएट कर सकते हैं। मार्केटिंग के लिए आप कोई भी डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं, ऑफिस यूज़ के लिए आप कोई भी डॉक्यूमेंट क्रिएट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया पूरा इंटरफेस। और इसके साथ साथ आपको ये सर्च ऑप्शन मिल जाता है, जहाँ पे आप अपने कोई भी कीवर्ड को सर्च कर सकते हैं, वीडियो रिलेटेड, फोटो रिलेटेड हो, कोई भी आप क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसके साथ साथ आपको एक ऑप्शन मिलता है क्रिएटिव डिज़ाइन, यानी कि आप अपना खुद का डिज़ाइन अगर क्रिएट करना चाहते हैं, जैसे कि प्रेजेंटेशन क्रिएट करना चाहते हैं, तो प्रेजेंटेशन में हम यहाँ पे जा सकते हैं।
जाके। सबसे फ़ायदा ये है कि आपको यहाँ पे प्रेजेंटेशन में जब आप ओपन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए एक पूरा प्रेजेंटेशन क्रिएट किया हुआ है इधर 16 पेजेस का। ये ऐसा टेम्पलेट्स आपको मिल जाता है, फ्रीली अवेलेबल रहता है, ठीक है। जैसे कि ये 29 पेजेस का एक टेम्पलेट्स आपको बना बनाया मिल जाता है, बस आपको यहाँ पे आपका हिसाब से एडिटिंग करना है। फैसिलिटी, और ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग रहता है अगर आप नए से बनाने जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका वो टाइम बच जाता है, जिसके कारण मैं आपको Canva को ज़रूर रिकमेंड करता हूँ। और बस यही नहीं, जैसे कि आप यहाँ से और भी चीज़ कर सकते हैं, लाइक ये डेस्कटॉप प्रोटोटाइप बोल रहे हैं, यहाँ पे पोस्टर बोल रहे हैं, वीडियो बोल रहे हैं, इंस्टाग्राम के लिए कोई पोस्ट करना है, और यूट्यूब के लिए भी आप बहुत कुछ कर सकते हैं। जैसे कि यूट्यूब यहाँ पे अगर टाइप करते हैं तो यूट्यूब में क्या क्या कर सकते हैं, आप ये देख लीजिए list. YouTube channel art, YouTube channel logo, YouTube daily ad, YouTube thumbnail, YouTube video ad, YouTube shorts, gaming video, है ना। उसके बाद यूट्यूब इंट्रो, सब कुछ आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। फेसबुक में अगर टाइप करेंगे, यहाँ पे फेसबुक टाइप करते हैं, फेसबुक यहाँ पे टाइप करेंगे तो आपको फेसबुक के लिए Facebook ad, Facebook app ad, cover, event cover, इसके बाद फंड रेजिंग कवर, ठीक है, फेसबुक पोस्ट आप करना चाहते हैं तो सब कुछ आपको फेसबुक स्टोरी आपको यहाँ पे आपको क्रिएट करने को मिल जाता है। और सब कुछ का एक आपको एक बना बनाया टेम्पलेट भी मिल जाएगा। और ये सब चीज़ को आप कुछ भी क्रिएट कर रहे हैं, मान लीजिए आपने एक ये चीज़ ही क्रिएट किया, ठीक है, इसका आप मान लीजिए इसको ले लिया मैंने, ठीक है, इसका कोई भी एक पेज ले लिया, ठीक है, तो इसको मैंने क्या शेयर करना है, तो इसको शेयर करने का ऑप्शन मिलता है, एक ऐसा ऑप्शन जहाँ पे आप किसी के साथ शेयर कर सकते हो और वो सामने वाला बंदा आपको एडिट करके दे देगा, आपका पेज में वो एडिट हो जाएगा, यानी कि आपका अकाउंट में वो एडिट होके आपके अकाउंट में सेव हो जाएगा। ये बहुत अच्छा ज़बरदस्त फीचर मिला। इसको शेयर लिंक टू एडिट, ऐसा ये लिंक शेयर कर देंगे तो इससे आपको सामने वाला बंदा एडिट करके दे देगा और आपके पास में वो सेव हो जाएगा। उसके बाद ये यूज़ एज टेम्पलेट, टेम्पलेट भी शेयर कर सकते हैं और किसी को दिखाने के लिए भी लिंक शेयर कर सकते हैं। ये तो हो गया इसका एक फीचर। और एक इसका और एक अच्छा, बहुत अच्छा फीचर है जो कि है ये वाला फीचर। मान लीजिए आपने कोई भी डिज़ाइन क्रिएट किया, ठीक है, ऑल your design में, जैसे कि मेरा ये डिज़ाइन है, मैंने इसमें से कोई किसी एक डिज़ाइन को डिलीट कर दिया, ठीक है, मान लीजिए इसको मैंने डिलीट कर दिया तो ये मूव टू ट्रैश में चला जाएगा। तो इसका मतलब ये नहीं कि वो डिलीट हो जाता है, तो ट्रैश में जब भी जाएंगे तो मेरा डिलीट किया हुआ जो कुछ भी फाइल है वो यहाँ पे स्टोर रहेगा, उसको मैं फिर क्या रिस्टोर या फिर परमानेंटली डिलीट कर सकता हूँ। तो ये बहुत सारे आसान और बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स है Canva का के लिए मैं Canva को बहुत यूज़ करता हूं और मैं आपको भी रिकमेंड करता हूं Canva को यूज़ करने के लिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जिसके थ्रू आप Canva को डाउनलोड कर सकते हैं आपके मोबाइल के लिए, आपके डेस्कटॉप के लिए। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मेरे साथ बने रहने के लिए और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को लाइक करने के लिए, दोस्तों के साथ शेयर करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए और घंटे वाले आइकन को दबा देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।